असलाम अलेकुम, उमीद है आप सब खारियस से हूँ और आपकी दौब से भी खारियस से हूँ आज हम जो टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं वो पावर सीरीज मेथट है जिसमें मेरे पास कॉश्चन गिविन है पावर सीरीज और टेलर सीरीज में सिर्फ ये फर्क है कि उसमें लिमिट्स किविन होती है यहाँ पर विदाउट लिमिट्स होता है तो इसे हम जर्नल फॉर्म में सौफ करते हैं पावर सीरीज को तो यह हमारे पर जर्नल फॉर्म गिविन है यह हमारा question है और हम क्या कहते है let equation 2 is the solution of 1 then फिर हमने इसमे y को हमने integrate कर लिया है sorry y को differentiate के and then again double derivative लिया है we got this ठीक है from this equation हमने differentiate करके य और y double bar easily हमने find कर लिया है फिर हमने इसको put कर दिया इन दोनो values को कि विंती y double bar और y y double bar को हमने जब equation 1 में put किया है तो यह आ गया है और y की values को हमने put किया है यह आ गया है फिर उसके बाद हमने फिर उसके बाद हमने common लिया है यह constant थे इसे हमने common ले लिया इसमें से x x power दोनों में से common आ लिया थी ले लिये x square common आ रहत x cube आ रहत x 4 यह तमाम terms हमने इस तरह common ले लिये from this equals to 0 ठीक है हमने इसको a2 की value find कर लिये इस equation की मदद से जो के equals to 0 है a3 की value और इसी तरह हमने further brackets हम इनको simplify करते गए इस तरह हमने a4 की values find किये a5 की value find किये and then x4 की bracket से हमने a6 की value find किये और हमने इन तमाम values को उठाया और हमने किस में रखना है equation 2 from in equation 2 अब मेरे पास a0, a1, a2, a3, a4 तमाम general values आ गई है तो मैं इन तमाम values को उठाके equation 2 में put करूंगी जिसके बाद मैं इन तमाम values put करने के बाद मैं मेरे पास तमाम value में a0 आ रहा है मैं a0 common ले लूँगी a1 आ रहा है इस equation में मैंने a1 common ले इस तरह मेरे पास ये power series से की मदश से मैंने इस equation को solve कर लिया है उमीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो इसे जादा जादा लाइक करें शेयन करें सब्सक्राइब करें आज के लिए इतना ही नेक्स वीडियो में हम इसी टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे तुब तक के लिए लाफेस